नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो मैं हमारे इलेक्ट्रिक दुकानदर भाईयों के लिए लेके आया हूँ जहां पे मैं आज आपको हमारी कंपनी वेबसाइट जूलस्विचेस.in पे कैसे रजिस्टर करना है या लॉगिन करना है कैसे online order में जाके products को select करना है और select किये हुए products को किस तरह से order में place करना है ये पूरा process में इस वीडियो में आपको समझाने वाला हूँ तो ध्यान से दिखिएगा आप जैसे देख सकते हैं यहाँ पे आपको ये website juleswitches.in पे जाना है आप chrome के द्वारा या किसी भी अन्य प्राउजर के द्वारा ये website पे जा सकते हो ध्यान दिजेगा दोस्तो हमारी कंपनी का application भी है जहाँ पे आपको same process ही follow करना है आप जैसे ही ये website पे जाएंगे आपको यहाँ पे इस तरह का कुछ screen देखेगा और नीचे आते तीन आपको इसे बटन देखेगे जहाँ पे पहला बटन है login register का second button है online order का और तीसरा button है your order का सबसे पहले आपको login register वाले बटन पे जाना है वहाँ जैसे ही आप जाएंगे तो अगर यदि आपने अमारी company में already कोई account बनाया हुआ है तो आप सीधे login कर सकते हैं आपका email address और password डालके और या आप mobile number के द्वारा भी login with OTPP पे click करके mobile के द्वारा भी आप login कर सकते हैं आप नहीं यूजर है पहली बार हमारी website विजिट कर रहे हैं तो आपको register करना होगा जैसे आप registration पे click करेंगे आपको email address जो भी password आप set करना चाहें वो password आपका mobile number ये तीन चीजे दे के register करना होगा या आप mobile के द्वारा भी हमारे website पे register कर सकते हैं ये पूरा process complete करने के बाद आपको online order वाले option में जाना है जिस पे click करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार का screen लोड़ हो जाएगा जहां पे आप कुछ प्रकार का screen आपके सामने लोड़ हो जाएगा जहां पे आप इस तरह से थोड़ा नीचे scroll करके देख सकते हैं सब product categories जो जो अलग-अलग category के products हमारी company मनाती है यदि आपको किसी भी product category specifically किसी product category का ही product खरीदना है जैसे कि आपको non-modular का ही कोई product खरीदना है या आपको किसी holder product को ही खरीदना है तो आपको category के अंदर जाके वो ही product को खरीद सकते हैं या फिर आप नीचे जैसे ही आएगे यहाँ पे जितना भी products हमारी company ने list किया हुआ है वो सब आपको यहाँ से दिख जाएंगे मान चलिए अगर आपको p rocker switch order करना है तो आप इसको 5 बार दबाएंगे add to order करेंगे तो यह product आपके card में चला जाएगा अभी समझ लीजिए आपको किसी चीज का स्यादा quantity order करना है जैसे कि यह p 188 है मुझे इसका 300 piece add करना है तो आपको यहाँ पे 300 इस तरह से लिख के भी add to order कर सकते हैं एक बार सभी products को select करने के बाद जैसे ही आप सभी products को select कर लेगे इसके बाद आपको यहाँ नीचे से your order पे click करना है आप यहाँ उपर भी click कर सकते हो जैसे आप your order पे click करेंगे तो आपने जो जो products को select किया है वो सब products आपको यहाँ पे दिखेंगे और आपको उसका price दिखेगा कि यह क्या price पे आपको वो एक piece पढ़ रहा है जैसे कि साड़े बारा रुपे, बारा रुपे क्यावत पैसे कितना order quantity आपने अल्रेडी किया हुआ है और total amount with GST कितना amount आपका GST के साथ वो उतनी quantity का बंढ रहा है बारा रुपे क्यावत पैसे का एक सुचे 100 quantity के लिए यह बारा सो पचास पाट 80 पैसा बंढ रहा है यहाँ पे हमने इसका 350 डाला है तो यह दिख रहा है यहाँ पर यदि आपका order 10,000 से उपर जाता है तो आपको additional 3% मिलता है वो भी यहाँ पर automatically minus होता है जैसे ही आपका order 10,000 से उपर गया होगा जैसे ही आपका order 25,000 से उपर जाता है तो यहाँ पे 6% के साब जिख वो order में minus हो जाता है यहाँ पे एक बार आप इसका total चेक कर सकते हैं और जैसे ही आप proceed to checkout पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ किस तरगा screen open हो जाएगा जहाँ पे आपको billing related जितनी भी details है वो आपको यहाँ पे देजिए ध्यान दिजेगा दोस्तों जितनी भी details यहाँ पे लिख्यूभी है खास करके आपको ध्यान करना है कि कोई भी details अपने ना भरी हो या छोड़ती हो ऐसा ना हो वरना ये page आगे process नहीं होगा वो और error दिखाएगा ठीक है आपको यहाँ पे आपका नाम आपका mobile number यदि आपके पास कोई दुसरा mobile number alternate number है तो वो आप दीजे अगर नहीं available है तो उसको छोड़ सकते हैं ये optional field है आपका email address जो भी हो Gmail या हो या ऐसा किसी कमणी के साथ जो भी आपका email address हो आपका दुकान का नाम अगर आपके पास GST number है तो आप यहाँ पे yes लिख सकते हैं नीचे GST number का option खुल जाएगा और वहाँ पे आपका दुकान का GST number डाल सकते हैं यदि आपके पास GST number नहीं है तो आप इसको no कर दीजिए तो आपको GST का option नहीं दिखाएगा यहाँ पे आपको आपके दुकान का पता डालना है आपका city, शहर, आपका state, आपका pin code यहाँ पूरा details डालने के बाद आपको यहाँ पे थोड़ा से अच्छे आना है और आपका payment mode select करना है कि यदि आप GPAY, phone pay, UPI, cards, net banking के द्वारा payment करना चाहें तो आप first option को select कर सकते हैं यदि आप ATM के द्वारा payment करना चाहें तो आप second option को select कर सकते हैं यदि आप cash on delivery के द्वारा payment करना चाहें तो cash on delivery select कर सकते हो यदि आप cash on delivery को as a payment mode select करते हो तो आप तो आपको अभी कुछ deposit amount देना होगा जैसे कि यह order बन रहा है 12,373 रुपे का जैसे आप cash on delivery पे click करेंगे यहाँ पे आपको दिखेगा कि अभी आपको पे कर सकते हो अभी 1,946 पे करने के लिए आपके पास यह दो option रह जाते है या पे ATM से पे करना चाहते है या GP phone पे के द्वारा पे करना चाहते है तो उसके द्वारा आप पे कर सकते है जो भी आप mode select करेंगे place order करेंगे हमारी website से आप इनकी website पे route किये जाएंगे भीजे जाएंगे आप वहाँ पे आपका जो भी details है भी डिटेल से उठाल के पेमिट को जैसे ही complete करेंगे आपका order successfully place हो जाएगा तो ये वीडियो को ध्यान से देखिए पुरा समझ कीजिए अगर फिर भी आपको कभी भी कोई भी दिक्कत आती है तो यहाँ पे दो बटन्स दियो है आप हमें कभी भी यहाँ से whatsapp कर सकते है या तो आप हमें call कर सकते है आपकी यहाँ से हम पुरी सायता करतेंगे थैंक्यू दोस्तो ये वीडियो देखने के लिए और हमरे साजू